आप सभी को नमस्कार। मैं Acharya Kishan Maheshwari आज आप सभी को सूर्य के राशि परिवर्तन के विषय में एक अद्भुत जानकारी, सूर्य कब कर रहे हैं राशि परिवर्तन और सूर्य का हमारे जीवन में क्या रोल है, सूर्य क्या करता है और क्या नहीं करता है, आज आपको संक्षिप्त में बताने का प्रयास करेंगे। देखिए, सबसे पहले सूर्य 17 अगस्त को सुबह चार बज के बयालीस मिनट पे कर्क राशि से निकल करके सिंह राशि में अपने घर में, खुद के स्वयं के घर में सूर्य आ रहे हैं। ये यहाँ 30 दिन रहेंगे, यानी सूर्य 30 दिन में अपना घर बदलता है। उसे सूर्य संक्रांति कहते हैं। जिस दिन सूर्य राशि परिवर्तन करता है उसे सूर्य संक्रांति कहते हैं। वहां पे ऑलरेडी सिंह राशि में शुक्र और बुध दोनों विराजमान हैं, वहां आएंगे सूर्य। तीन योग वहां पे बनेंगे। पहला सूर्य महापंच पुरुष रुचक योग बनाएगा, वो अपने घर के स्वयं में आ रहा है, और दूसरा वहां बनाएगा बुध आदित्य योग, और बुध और शुक्र ने ऑलरेडी महालक्ष्मी निर्माण का योग वहां पे बना रखा है। ये महाकाल पुरुष कुंडली से पंचम भाव में आएंगे। देखिए, सूर्य का राशि परिवर्तन सभी विद्वान जानते हैं और काफ़ी लोगों को पता है कि सूर्य संक्रांति कब है। मैं आज आपको एक अद्भुत जानकारी सूर्य ग्रह के विषय में देता हूं। सबसे पहले संक्षिप्त में आपको बताता हूं सूर्य ग्रह किस घर में बैठ के क्या रोल अदा करता है। देखिए, सूर्य क्या परिवर्तन करता है वो मैं आज आपको बताता हूं। अगर सूर्य पहले घर में होता है तो वो बंदा घर में बैठ नहीं सकता है, घूमते रहता है, क्योंकि सूर्य घूमता है। उसको घूमने फिरने वाला काम बहुत पसंद आता है और वो प्रत्येक इंसान के साथ खड़ा रहता है। उसकी कोई भी दुख तकलीफ आती है तो उसके साथ खड़ा हो जाता है। और लगन का सूर्य वाले को एक बेटा जरूर होता है और वो दिन के उजाले में होता है, यानी कि दिन के अंदर वो पैदा होता है। सेकंड भाव का सूर्य वाले जातक को कोई भी काम करे वो अपने हाथ का प्रयोग उसमें जरूर करे, यानी कितनी बड़ी फैक्ट्री हो, कितना ही बड़ा कारखाना हो या कोई भी शोरूम हो उसके पास या ऑफिसर हो, उसे कोई ना कोई हाथ का कार्य करना चाहिए, तो वो बहुत सफल व्यक्ति कहलाता है। थर्ड भाव का सूर्य वाला जातक बहुत ही सुंदर और सुशील होता है। फोर्थ हाउस में अगर सूर्य होता है तो जातक देखिएगा बहुत धनी होता है और बहुत धन कमाता है, परंतु महाकंजूस होता है, यानी वो इतना पैसा जोड़ के जाएगा उसकी तीन पीढ़ी बैठ के, चार पीढ़ी बैठ के रोटी खा लेगी। पांचवें का सूर्य वाला कमाल का बुद्धिमान, तेजस्वी और किसी बड़े पोस्ट ओहदे पे बैठा हुआ व्यक्ति मिलता है। छठे का सूर्य वाले को बिना मतलब गुस्सा आता है, वो जब तक गुस्सा नहीं आएगा उसका खाना हजम नहीं होगा, यानी उसका झगड़ा होना तय है। सातवें का सूर्य वाला एक ही जगह थोड़ा सा शॉर्ट करता है कि वो आदमी थोड़ा सा अपना डिसीजन जो है ना कमजोर कर लेता है, वहां पे वो थोड़ी और भी समस्याएं करता है। अष्टम का सूर्य वाला जातक का अगर आठवें भाव में सूर्य है तो उस जातक का एक विशेषता बताते हैं, अगर वो किसी मरने वाले आदमी के पास बैठा हो यानी आयुष्य में भी बैठा होगा तो वो तब तक बैठा होगा जब तक वहां कोई मृत्यु नहीं होगी, क्योंकि अष्टम भाव हमारा मृत्यु का है और वहां सूर्य यानी रोशनी लेके बैठा है, तो वहां पर उसकी मृत्यु नहीं हो सकती उस जातक की जिसके पास वो बैठा है। नवम का सूर्य बहुत ही भाग्यवान होता है, वो भी बड़ा नेता, अभिनेता और बड़े ही किसी पद पे होता है, समाज में उसकी बड़ी मान इज्जत प्रतिष्ठा होती है। और दसम का सूर्य वाला राजा के समान सुख भोगने वाला होता है और वो किसी की गलती माफ नहीं करता। अगर उसका पुत्र भी अपराध करेगा तो उसे वो सजा दिए बिना रहता नहीं है। ग्यारहवें का सूर्य थोड़ा विवाह विलंब कराता है, वैवाहिक जीवन को दिक्कत देता है, बाकी एंगल से हर तरह बढ़िया होता है। बारहवें का सूर्य का कहना ही नहीं, वो जातक जो कहता है वो होता है। और बारहवें का सूर्य वाला काफी हद तक समुंदर के किनारे, नदी के किनारे घूमने में बहुत उसका मन लगता है, या वो एकांतवास में भी रहना पसंद करता है। अब आपको बताते हैं सूर्य अगर किसी का तुला राशि में हो, नीच का हो, तो उसे क्या उपाय करना चाहिए, या सूर्य किसी का राहु के साथ हो, सूर्य ग्रहण योग बना हो, तो उसे क्या उपाय करना चाहिए। सबसे पहले आपको बताते हैं सूर्य नीच वालों का। नित्य नेम सूर्य भगवान को अर्घ देना चाहिए एक, और गेहूं उसको रविवार के दिन हाथ फेर के अपने नाम और गोत्र से गाय माता को डालना चाहिए। सूर्य किसी भी तरह से अगर किसी का पीड़ित हो तो एक अद्भुत उपाय मैं आपको बताता हूं, सबसे सुंदर उपाय आपको बताने का प्रयास करता हूं। दिन के अंदर आप फिजिकल रिलेशन ना बनाएं, हम बिस्तर ना बने, और दूसरा रविवार के दिन नमक ना खाएं। आपका सूर्य दिन प्रतिदिन बलवान होता चला जाएगा। राजा के समान सुख देने वाला सूर्य ग्रह का काम है। आप सभी को विषय समझ में आया होगा। आप सभी को नमस्कार।